नमस्कार मैं राना यश्वंद आज आपको मश्हूर बांस रिवादत पन्ना लाल घोश की कहानी सुनाता हूं चुकि पन्ना दा की कहानी के एहम किरदार जाने माने संगीत कार अनिल विस्वास रहे हैं इसलिए पन्ना दा की कहानी सुनाने से पहले अनिल विस्वास का किस्सा अनिल विस्वास जब छोटे थे तो उनकी मा तीर्थयात्रा पर गई तब सफर इतनी आसानी से पूरे नहीं होते थे यात्राओं में समय लगता था मा जब लंबी यात्रा से लोटी तो अनिल थोड़े बड़े हो गए थे मा ने देखा कि बेटे के कमरे में बासुरी रखी हुई वैसे तो मा को बासुरी से कोई परहेज नहीं था लेकिन नजाने क्यों बेटे का बासुरी बजाना मा को पसंद नहीं आया मा ने बांसरी उठाई और फेक दिया अनिल छोटे थे इसलिए मा के सबरताव का उन्होंने विरोध नहीं किया लेकिन अपने दिल का दर्द उन्होंने पन्ना लाल घोश को सुनाया पन्ना लाल घोश हमारी आज की कहानी के किरदार पन्ना दा जाने माने सितारवादक अक्षर कुमार घोश के बेते थे जब उन्होंने सुना कि अनिल की माने बांसरी फेक दी है तो कहा एक काम करो तुम अपनी बांसरी अब मुझे दे दो इसके बाद से पन्ना लाल घोश ने बांसरी बजाना शुरू कर दिया और सितार बजाना छोड़ दिया यह पन्नालाल घोष की लगन, संकल्प और काबलियत का ही नतीजा है कि बासरी को इतना बड़ा मंच संगीत की दुनिया में मिला या यूं कहिए कि बासरी को मंच पर लाने का श्रेय पन्नालाल घोष को गया पंडित पन्नालाल घोश का जन्म 24 जुलाई 1911 को बंगाल में हुआ था ये वो वक्त था जब आजादी की लड़ाई पूरे देश में लड़ी जा रही थी पंडित जी बाद में खुद भी इस लड़ाई का हिस्सा रहे पंडित पन्नालाल घोश और अनिल विश्वास में गजब की दोस्ती थी अनिलदा कहते थे कि दोनों दो शरीर जरूर हैं लेकिन आत्मा एक ही है इस कमाल की दोस्ती का कारण एक यह भी था कि जब पंडित पन्नालाल घोश महज 13 साल के थे तो उनका विबाह अनिल विश्वा कि बहन पारुल घोश के साथ हुआ पारुल खुद भी एक बहतरीन गाईका थी पंडित पन्नाला घोश एक बार बांसरी के हुए तो बस बांसरी के ही होकर रह गए बाद में वो मेहर घराने के संस्थापक और महान शास्तिय कलाकार बाबा अल्लावदिन खान के शुष भी र सेखिए कहा यह जाता है कि शुहनाई के सम्राट और भारत रत अस्तार बिस्मिल्ना के शुहनाई को जो उचाई दिलवाई वही बॉलंदी पंडित पंडित पन्नाал घोश ने बांस्री को दिलाई ये पंडित पन्नालाल घोशी थे जिन्होंने बांस्री वादन में गाय की यंग की शुरुवात की इसके बाद से बांस्री वादन में शास्री रागों को बजाना संबह हो गया 1934 में वो कलकते के न्यू थियर्टर्स में काम करने लगे इसी दोर में उनकी मुलाकात महान संगीतकार आर्सी बोराल से हुई जो उन दिनों आल इंडिया रेडियो से जुड़े हुए थी कहते हैं कि एक बार बोराल साहब ने अनिल विश्वास को रिकॉर्डिंग के लिए बुलाया था अनिल विश्वास और पन्ना लाल घोष साथ साथ गए उससे पहले दोनों ने कॉफेशनल स्टूडियो देखा नहीं था उस रोज स्टूडियो के अंदर अनिल विस्वास को पसीना आ रहा था और स्टूडियो के बाहर पन्ना लाल घोश को रिकॉर्डिंग के बाद जब अनिल विस्वास स्टूडियो से बाहर निकले तो उन्होंने पन्ना लाल घोष दे पूछा कि तुमको पसीना क्यों आ रहा था तो उन्होंने कहा कि मुझे इस बात के फिक्र थी कि तुम अंदर क्या गाओगे वैसे कुछ साल बाद जब पन्ना लाल घोष मुंबई गए तो अनिल विस्वास जाने माने संगीतकार के तौर पर सिनेमा के दुनिया में स्थापित हो चुके थी फिर तो अनिल विस्वास के फिल्मों में जहां कहीं भी बासुरी के इस्तिमाल हुआ उसे बजाने वाले उनके जिग्डी यार पन्ना लाल घोष ही रहे 1952 में चेतन आनंद की फिल्म आधिया का जिक्र जरूरी है इस फिल्म में बैकडाउन म्यूजिक देने वाले दिगज कलाकारों में उस्ताद अली अकबर खान पंडित रवी शंकर के साथ पंडित पन्ना लाल घोष भी शामिल थे बांसुरी में शस्त्रेता के लिहास से पंडित पन्ना लाल घोष को ही इस बात का शुरिया जाता है कि उन्होंने एक और छेद कर उसे साथ छेद वाली बांसुरी बनाया बांसुरी का जो प्रचलित स्वरूप आज है वो वही है पंडित पंणालाल घोष मंच पर कार्करम प्रस्तुत करते समय तीन बासुरियों को एक साथ रखते थे अती मंदर सब्तक यानी नीचे के सुरों के लिए वो मोटी बासुरी का इस्तेमाल क्या करते थे उन्होंने बासुरी के साथ और भी कई तरह के प्रयोग किये जिसमें धातू, लकडी और बास की बनी बासुरी के प्रयोग भी शामिल हैं ये पंडित पंणालाल घोष के महानता ही थी कि तमाम बड़े कलाकार उनको बहुत सम्मान दिया करते थे सुर्शमरागी लता मंगेशकर जैसी शक्सियत कहती हैं कि उनके साथ रिकॉर्डिंग का आनंद ही कुछ और हुआ करता था ये भारतिय शास्त्रे संगीत की बदकिस्नती है कि पंणालाल घोष जैसा बड़ा कलाकार कम उम्र में ही दुनिया छोड़ गया 1960 में दिल्ली में दिल का दौरा परणे से उनका निधन हो गया था नबस्ते, मेरी रिक्वेस्ट है कि आप रागिरी के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए हमारे इन वीडियोस को लाइक कीजिए और फेस्बुक और ट्यूटर के जर्ये भी आप हमसे जूट सकते हैं तैंक यू नमस्कार मैं राना यश्वंत आज आपको मशूर बास रिवादत पन्ना लाल घोष की कहानी सुनाता हूं चूकि पन्ना दा की कहानी के एहम किरदार जाने माने संगीतकार अनिल विश्वास रहे हैं इसलिए पन्ना दा की कहानी सुनाने से पहले अनिल विश्वास का किस्सा अनिल विश्वास जब छोटे थे तो उनकी मां तीर्थ यात्रा पर गए तब सफर इतनी आसानी से पूरे नहीं होते थे यात्राओं में समय लगता था मा जब लंबी यात्रा से लोटी तो अनिल थोड़े बड़े हो गए थे मा ने देखा कि बेटे के कमरे में बासुरी रखी हुई वैसे तो मा को बासुरी से कोई परहेज नहीं था लेकिन नजाने क्यों बेटे का बासुरी बजाना मा को पसंद नहीं आया मा ने बासुरी उठाई और फेक दिया अनिल छोटे थे इसलिए मा के सबरताव का उन्होंने विरूध नहीं किया लेकिन अपने दिल का दर्द उन्होंने पन्ना लाल गोश को सुना आया पन्ना लाल घोष हमारी आज की कहानी के किरदार पन्ना दा जाने माने सितारवादक अक्षर कुमार घोष के बेटे थे जब उन्होंने सुना कि अनिल की माने बांसरी फेक दी है तो कहा एक काम करो तुम अपनी बांसरी अब मुझे दे दो इसके बाद से पन्नालाल घोष ने बाश्री बजाना शुरू कर दिया और सितार बजाना छोड़ दिया यह पन्नालाल घोष की लगन, संकल्ब और काबलियत का ही नतीजा है कि बाश्री को इतना बड़ा मंच संगीत की दुनिया में मिला या यूं कहिए कि बासुरी को मंच पर लाने का श्रेय पन्नालाल घोश हो गया पंडित पन्नालाल घोश का जन्म 24 जुलाई 1911 को बंगाल में हुआ था ये वो वक्त था जब आजादी की लड़ाई पूरे देश में लड़ी जा रही थी पंडित जी बाद में खुद भी इस लड़ाई का हिस्सा रहे पन्नालाल घोश और अनिल विश्वास में गज़ब की दोस्ती थी अनिल्दा कहते थे कि दोनों दो शरीर जरूर हैं लेकिन आत्मा एक ही है इस कमाल की दोस्ती का कारण एक यह भी था कि जब पन्नालाल घोश महज 13 साल के थे तो उनका विबाह अनिल विश्वास की बहन पारूल घोश के साथ हुआ पारूल खुद भी एक बहतरीन गाईका थी पन्डित पन्नालाल घोश एक बार बांसरी के हुए तो बस बांसरी के ही होकर रह गए बाद में वो मेहर घराने के संस्थापक और महान शास्तिय कलाकार बाबा अल्लावदिन खान के शिश्र भी रहे जहां उन्होंने बांसरी वादन की तमाम बारी कियां सीखे कहा ये जाता है कि शहनाई के समराट और भारत रत ने उस्तार बिस्मिल्ला खान ने शहनाई को जो उचाई दिलवाई वही बुलंदी पन्डित पन्नालाल घोश ने बांसरी को दिलाई कात महान संगीतकार आर्सी बोराल से हुई जो उन दिनों All India Radio से जुड़े हुए थी। कहते हैं कि एक बार बोराल साहब ने अनिल विश्वास को रिकॉर्डिंग के लिए बुलाया था। अनिल विश्वास और पन्ना लाल घोश साथ साथ गए। उससे पहले दोनोंने प्रफेशनल स्टूडियो देखा नहीं था। उस रोज स्टूडियो के अंदर अनिल विश्वास को पसीना आ रहा था और स्टूडियो के बाहर पन्ना लाल घोश को। रिकॉर्डिंग के बाद जब अनिलिस्वास स्टूडियो से बाहर निकले तो उन्होंने पन्ना लाल घोष ते पूछा कि तुमको पसीना क्यों आ रहा था तो उन्होंने कहा कि मुझे इस बात की फिक्र थी कि तुम अंदर क्या गाओगे वैसे कुछ साल बाद जब पन्ना लाल घोष मुंबई गए तो अनिलिस्वास जाने माने संगीतकार के तौर पर सिनेमा के दुनिया में स्थापित हो चुके थी फिर तो अनिलिस्वास की फिल्मों में जहां कहीं भी बांसरी के इस्तिमाल हुआ उसे बजाने वाले उनके जिगड़ी यार पन्ना लाल घोष ही रहे 1952 में चेतन आनंद की फिल्म आधिया का जिक्र जरूरी है इस फिल्म में बैक्डाउंड म्यूजिक देने वाले दिगज कलाकारों में उस्ताद अली अकबर खान पन्डित रविशंकर के साथ पन्डित पन्ना लाल घोष भी शामिल थे बांसुरी में शास्त्रेता के लिहास से पन्डित पन्ना लाल घोष को ही इस बात का शुरिया जाता है कि उन्होंने एक और छेद कर उसे साथ छेद वाली बांसुरी बनाया बांसुरी का जो प्रचलित स्वरूप आज है वो वही है पंडित पंणालाल घोश मंच पर कार्करम प्रस्तुत करते समय तीन बासुरियों को एक साथ रखते थे अती मंदर सब्तक यानि नीचे के सुरों के लिए वो मोटी बासुरी का इस्तेमाल क्या करते थे उन्होंने बासुरी के साथ और भी कई तरह के प्रयोग किये जिसमें धातू, लकडी और बास की बनी बासुरी के प्रयोग भी शामिल है ये पंडित पंणालाल घोश के महानता ही थी कि तमाम बड़े कलाकार उनको बहुत सम्मान दिया करते थे सुर्ष सम्मरागी लता मंगेश कर जैसी शक्सियत कहती हैं कि उनके साथ रिकॉर्डिंग का आनंद ही कुछ और हुआ करता था ये भारतिय शास्त्रे संगीत की बदकिस्टी है कि पंणालाल घोश जैसा बड़ा कलाकार कम उम्र में ही दुनिया छोड़ गया उनिसो साथ में दिल्ली में दिल का दौरा परने से उनका निधन हो गया था नमस्ते मेरी रिक्वेस्ट है कि आप रागिरी के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए हमारे इन वीडियो को लाइक कीजिए और फेस्बुक और ट्विटर के जर्ये भी आप हमसे जोड़ सकते हैं थैंक्यू